आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं without video kyc अपना zero balance account हम कैसे ओपन कर सकते हैं। मेरे पास ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है कि भाई हमें video kyc कंप्लीट नहीं करना है, लेकिन हमें अपना zero balance account भी ओपन करना है, ब्रांच में भी विजिट नहीं करना है। सो, ऐसा bank account जिसमें हमें भाई बिना video kyc और zero balance account का फैसिलिटी प्रोवाइड किया जाए, इंस्टेंट घर बैठे हमारा अकाउंट ओपन करके दे दिया जाए, जिसमें हम अपना गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, यूपीआई, भीम वगैरह सब कुछ यूज कर सके, मोबाइल बैंकिंग का भी फीचर्स प्रोवाइड किया जाए, साथ में हमें भाई डेबिट कार्ड का भी फैसिलिटी प्रोवाइड किया जाए। सो, इस वीडियो में आप लोगों को ऐसी bank account के बारे में पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं, कैसे अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो, लाइव आप लोगों को अकाउंट ओपन करके दिखाने वाला हूं कैसे आप अपना भाई बिना video kyc का zero balance account open कर सकते हो। सो देर किस बात का, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हम आ चुके भी अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे। लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा हूँ। सिंपल सा भाई डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पे क्लिक कीजिए और एप्लीकेशन ये वाला इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद सिंपल सा आप लोगों को भाई करना कुछ नहीं है, आप लोगों को ओपन बटन मिलेगा, ओपन बटन पे भाई क्लिक कर देना है। बेसिकली आपका ये टोटली zero balance है और बिना video kyc का आप इसे ओपन कर सकते हो। अब उसके बाद यहाँ पे आपका कुछ डिटेल्स हो जाएगा, ओके बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अलाउ अलाउ आप लोगों को कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे सिंपल सा नीचे में ऑप्शन मिल जाएगा, आपको बताया जा रहा है कि आधार कार्ड पैन कार्ड के जरिए आपका अकाउंट ओपन होएगा और प्लस ये आपका ओटीपी बेसिस पे आपका अकाउंट ओपन किया जाएगा। ओके, तो आप लोग को आगे नेक्स्ट बटन पे भाई क्लिक करना है। जैसे आप आगे करते हो तो इसका बताया जा रहा है कि ऑनलाइन अपना बिल पेमेंट वगैरह कर सकते हो, वाटर बिल और रिचार्ज वगैरह आप इजीली इसी एप्लीकेशन के थ्रू कर पाओगे। सो सिंपल सा आप लोगों को भाई करना कुछ नहीं है, नेक्स्ट नेक्स्ट कर देना है। और जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो अपना यहाँ पे बताया जरा डेबिट कार्ड के बारे में, virtually debit card, physical debit card दोनों प्रोवाइड किया जाएगा। अलाउ बटन पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे जैसे आप अलाउ पे करते हो तो यहाँ पे नंबर पूछा जाएगा, जो आपके आधार कार्ड में रजिस्टर नंबर रहेगा वही नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आप लोग को नेक्स्ट पे क्लिक करना है, आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, अपना ओटीपी वेरीफाई कर देना है। मैंने अपना भाई यहाँ पे आधार ओटीपी भाई यहाँ पे नंबर फिल करके नेक्स्ट कर दिया। उसके बाद नंबर पे ओटीपी आता है, ओटीपी यहाँ पे इजीली हम वेरीफाई कर देंगे। सो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करने के बाद हम लोग का डिटेल आगे आ चुका है, जैसे first name, last name, email ID, आपका यहाँ पे जो भी फ़ोन में ईमेल आईडी है वो सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप लोगों को नीचे में यहाँ पे पिन कोड फिल कर देना है और यहाँ पे आप लोग को एक चेक करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप भाई पॉलिटिक्स में एक्सपोज हो तो यहाँ पे अपना भाई चेक कर देना है, अदरवाइज आप नहीं हो तो इसे अनचेक करना है। यहाँ पे देख लेना अपने हिसाब से चेक हो अनचेक हो। और उसके बाद नीचे में नेक्स्ट बटन मिल जाता है, वो आपने नेक्स्ट पे भाई क्लिक कर देना। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका सिटी के हिसाब से आपका पोस्ट कोड का यहाँ पे जो भी एड्रेस रहता है ना, मतलब पोस्ट ऑफिस का, वो यहाँ पे पूछा जाएगा। सो जो भी आपका पोस्ट ऑफिस लगता है वो अपना भाई सिलेक्ट कर लेना, यहाँ पे देख लेना आपके एरिया के हिसाब से यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का एड्रेस निकल के आ जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पे अपना सेलेक्ट करती है आप लोग को नेक्स्ट बटन मिलेगा, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे सेट एम पिन, आप लोग को अपना एम पिन जनरेट करना पड़ेगा। देखो जब भी इस एप्लीकेशन को आप ओपन करोगे ना तो एम पिन वही पूछा जाएगा, सो जनरेट कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका bank account opening process start किया जाएगा, प्रोसीड। अब उसके बाद यहाँ पे पैन नंबर पूछा जा रहा है, सो अपना सिंपल से यहाँ पे पैन नंबर भाई फिल कर देना है। नीचे में आपको यहाँ पे पैन नंबर फिल करती है आपको प्रोसीड बटन मिल जाएगा। जैसे देखिए पैन नंबर फिल करती है मेरा ग्रीन हो चुका है। अब उसके बाद फुल kyc के लिए यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करना पड़ेगा।
सो सिंपल सा यहाँ पे करना कुछ नहीं है, आपका ये टोटली भाई ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, आप लोगों को करने की जरूरत नहीं है। आधार कार्ड के बेसिस पे होएगा। सो टर्म्स पे भाई क्लिक करने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे फुल kyc के लिए प्रोसीड बताया जाएगा, वो ऑटोमेटिक चला जाता है, अदरवाइज नहीं जाता है तो आप लोग प्रोसीड कर देना। अब यहाँ पे आधार कार्ड का एक्सएमएल फाइल पूछा जाता है। सो ऑलरेडी आपके पास है आधार कार्ड का XML file, so yes button पे क्लिक करना है, अदरवाइज नो पे क्लिक कर सकते हो। सो देखो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप डाउनलोड करके रख लेना, अदरवाइज नहीं होता है तो आप लोग जाके अपना कर सकते हो। सो नो पे क्लिक करोगे तो आधार नंबर और ये कैप्चा इधर फिल करके सेंड ओटीपी, आपके आधार कार्ड के रजिस्टर नंबर पे ओटीपी आएगा। सो ओटीपी वो अपना वेरीफाई कर देना, उसके बाद एक्सएमएल फाइल डाउनलोड हो जाएगा। सो यहाँ पे देखिए ओटीपी यहाँ पे फिल कर दिया। अब यहाँ पे शेयर कोड, शेयर कोड का मतलब ये है कि जब भी आप एक्सएमएल फाइल उनको दोगे ना तो शेयर कोड वहाँ पे कोड लगता है। सो यहाँ पे कोड अपने तरफ से जनरेट कर लेना। सो देखिए यहाँ पे इजीली भाई डाउनलोड सक्सेसफुल हो चुका है। अब उसके बाद यहाँ पे अपना शेयर कोड भाई प्रोवाइड करना पड़ेगा। सो चलिए हम शेयर कोड भाई फिल कर देते हैं, उसके बाद प्रोसीड बटन पे भाई क्लिक कर देते हैं ताकि आधार का एक्सएमएल फाइल वो ईजिली भाई एक्सेस ले सके और हमारा फुल kyc कंप्लीट कर सके। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए आगे का आप लोगों को प्रोसेस आ जाएगा, जो यहाँ पे बताया जा रहा है सेल्फी लेने के लिए। सो अपना यहाँ पे ओपन कैमरा पे क्लिक कर देना है, एक सेल्फी प्रोवाइड कर देना है, आप लोग को लाइव सेल्फी यहाँ पे देना पड़ेगा। सो मैंने यहाँ पे अपना भाई सेल्फी प्रोवाइड कर दिया, उसके बाद प्रोसीड बटन पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद आधार कार्ड के बेसिस पे जो भी मेरा एड्रेस रहता है, जैसे मेरा नाम, मेरा डेट ऑफ बर्थ, मेरा जेंडर, मेरा एड्रेस, फादर के नेम, मदर के नेम, वो सारा चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अदरवाइज कोई यहाँ पे मिस रहता है सो अपना भाई फील कर देना है। देखो क्लियर यहाँ पे चेक करना पड़ेगा आप लोगों को। बैंक की तरफ से अगर कोई भी मिस्टेक रहता है ना वो आप लोग को एडिट करके यहाँ पे करना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप लोग को दोबारा यहाँ पे देखिए आरबीआई के गाइडलाइन के हिसाब से kyc अपना कंफर्म करना पड़ेगा, जैसे फादर के नेम, मदर के नेम, आपका एनुअल इनकम कितना हो जाता है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका ऑक्यूपेशन क्या है, सैलरी बेसिस किसी कंपनी में काम कर रही है या सेल्फ एम्प्लॉयड अपना बिजनेस है या गवर्नमेंट बिजनेस है, जो, जो भी आपका जॉब रहता है वो अपना यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद सिंगल हो, मैरिड हो, वो अपना सेलेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे आपका नॉमिनी डिटेल, तो देखो नॉमिनी का एड्रेस आपका एड्रेस दोनों सेम है, सो यहाँ पे सेम सेलेक्ट कर लेना है। जो भी सिटी लगता है नॉमिनी का वो अपना भाई सेलेक्ट करना पड़ेगा। सो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नॉमिनी का नाम, नॉमिनी का यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल जाएगा, रिलेशन देखने को मिल जाएगा और नॉमिनी का एड्रेस। सो प्राइमरी एड्रेस और सेकेंडरी एड्रेस अलग अलग रहता है, सो अपना देख लेना। मेरे केस में भाई दोनों सेम है, सो इसी वजह से प्राइमरी एप्लीकेशन यहाँ पे एड्रेस देखने को मिल जाएगा, सो मैंने वो भाई सिलेक्ट कर रखा है। अदरवाइज भाई एड्रेस डिफरेंट रहता है, सो अदर पे क्लिक करके आप यहाँ पे नॉमिनी का एड्रेस भाई फिल कर सकती हो और नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो। बट मेरे केस में भाई सेम है, सो मैं सेम पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि फ्री zero balance account है, डेबिट कार्ड का फैसिलिटी दिया जाएगा, इंस्टेंट आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, यूपीआई जनरेट कर सकते हो, इजीली एक्टिवेट कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आप लोगों को पाँच परसेंट आप लोगों को इंटरेस्ट भी देखने को मिल जाएगा आपको एनुअल, जो यहाँ पे पर एनम बताया जा रहा है। तो अपना ये भाई पूरा चेक कर लेना। उसके बाद नीचे में यहाँ पे अकाउंट का डिटेल बताया गया है और यहाँ पे बताया जा रहा है कॉन्ग्रेचुलेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। सिर्फ आप लोगों को प्रोसीड पे क्लिक करती है आपका सक्सेसफुल अकाउंट ओपन हो जाएगा।
सो इजीली आप लोग को भाई ये सब चेक कर लेना क्या क्या फैसिलिटी मिलेगा, जैसे इंस्टेंट अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, यूपीआई आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा, zero balance account है और इंटरेस्ट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगा। सो आगे आप लोगों को करना कुछ नहीं है, प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका एक्टिवेशन यहाँ पे शेप का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप भाई यहाँ पे दो लाख से ज़्यादा अगर ट्रांजैक्शन वगैरह करते हो या अपना भाई पैसा वगैरह रखना है तो ऑटोमेटिक आपका ये अकाउंट जो है ना कोटक महिंद्रा बैंक में स्वेप कर दिया जाएगा। मतलब कि अगर आपका ज़्यादा ट्रांजेक्शन हो जाता है ना तो कोटक महिंद्रा बैंक में ऑटोमेटिक भाई ट्रांसफर हो जाएगा। सो टेंशन की बात नहीं, अच्छी बात है। सो यहाँ पे प्रोसीड बटन मिलेगा, प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। अदरवाइज I don't भाई स्वेप पे क्लिक कर सकते हो, बट मैं प्रोसीड पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आगे एक्टिवेट आपका यहाँ पे वर्चुअल कार्ड देखने को मिल जाएगा। कौन सा आपको कार्ड चाहिए वो यहाँ पे बताया गया है। सो देखो इसमें आप लोगों को दो तीन तरह के कार्ड मिलेगा, एक वीज़ा का है, एक मास्टर का है, एक रुपये का है। सो इसमें से डिपेंड करता है आपको भाई कौन सा कार्ड आपको पसंद आता है। तो देखो मेरे हिसाब से जो भी यहाँ पे कार्ड मैं टिक करता हूँ ना वही कार्ड अपना भाई सेलेक्ट करना, वो आपका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट देखने को मिल जाएगा। मैं ये वाला भाई कार्ड ले, ये वीज़ा का आप लोगों को कार्ड देखने को मिल जाएगा। सो इसी पे मैं भाई क्लिक करके प्रोसीड करूंगा। आपको रुपये चाहिए, मास्टर चाहिए, वो अपना देख लेना। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा और डाउनलोड फॉर्म करना चाहते हो डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज आप लोगों को प्रोसीड मिलेगा, प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे एक टर्म्स देखने को मिल जाएगा, इस पर आप लोगों को भाई क्लिक कर देना है, प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। बेसिकली एन में हम अपना अकाउंट ओपन कर रहे हैं आधार ओ टी पी बेसिस पे, वो आप लोगों को बताया जा रहा था। अब उसके बाद यहाँ पे पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा, ओके बटन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप लोगों को बताया जा रहा है अपना ई के वाई सी के लिए सिंपल सा आधार नंबर और यहाँ पे टर्म्स पे बाय टिक कर देना है। जनरेट ओ टी पी, आपके आधार कार्ड पे जो भी नंबर रजिस्टर रहता है उस पर ओ टी पी आएगा, अपना ओ टी पी वेरीफाई कर देना है। जैसे कि मैंने आधार नंबर फिल कर दिया, जनरेट ओ टी पी पे भाई यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे ओ टी पी जनरेट हो चुका है, तीस मिनट तक ये ओ टी पी भाई वैलिडेट रहता है। यहाँ पे मेरा ओ टी पी आ चुका है। सो सिंपल सा भाई करना कुछ नहीं है, अपना ओ टी पी यहाँ पे अपना भाई कॉपी करके पेस्ट कर देना है। अब उसके बाद सबमिट बटन पे भाई क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे आपका ई साइन कंप्लीट किया जा रहा है। देखो ये कंप्लीट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये कंप्लीट नहीं करते हो तो आपका अकाउंट ओपन नहीं होता है। अब यहाँ पे कंफर्मेशन डिटेल, जिसके आधार कार्ड का आपने ओ टी पी वेरीफाई किया उसके यहाँ पे आधार कार्ड में जो भी डिटेल रहेगा ना वो देखने को मिल जाएगा। टर्म्स पे भाई क्लिक कर देना है और नीचे में आप लोगों को नेक्स्ट बटन है, नेक्स्ट बटन पे भाई क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपका account number, I F S C code, customer I D ये सब देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक अलग से अकाउंट नंबर देना पड़ेगा या अदरवाइज यूपीआई देना पड़ेगा। देना चाहते हो दे सकते हो, अदरवाइज स्किप कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे दे देता हूँ, कोई भी इशू नहीं है। अगर आप लोगों के पास नहीं है तो स्किप कर देना, कोई भी दिक्कत नहीं। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने एप्लीकेशन को भाई पूरा मिनिमाइज कर दिया था, कट कर दिया था। दोबारा मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ। ओपन करते ही यहाँ पे एम पिन पूछा जाएगा। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जो एम पिन जनरेट किया वही एम पिन यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। एम पिन के बिना आपका एक्सेस नहीं मिलेगा। सो सक्सेसफुल मेरे यहाँ पे देखिए अकाउंट ओपन हो चुका है। आपका जो भी यूपीआई है वो देखने को मिल जाएगा, अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा, एफ कोड वगैरह सब कुछ यहाँ पे शो कर दिया गया है। इस अकाउंट के थ्रू आप अपना भाई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट वगैरह भी कर सकते हो। यहाँ से अपना यूपीआई इजीली एक्टिवेट कर लीजिए, कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। और बाकी यहाँ पे देखिए अकाउंट का पूरा डिटेल यहाँ पे बैलेंस वगैरह देखने को मिल जाएगा। मेरा अकाउंट नंबर यहाँ पे शो हो रहा है।
और बाकी कार्ड का बात करें तो इस साइड में कार्ड का सेक्शन मिल जाएगा, कार्ड पे क्लिक करके अपना भाई कार्ड को भी चेकआउट कर सकते हो, कौन सा कार्ड है, कैसा कार्ड है, कार्ड का लुक क्या है, और कार्ड को यहीं से आप मैनेज कर सकते हो, जैसे कि एक्टिवेट करना, डीएक्टिवेट करना, ब्लॉक करना, परमानेंट ब्लॉक है या अदरवाइज फिजिकल कार्ड रिक्वेस्ट करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना। पेज पे देख रहे हो तो भाई पेज को फॉलो कर लेना, अदरवाइज चैनल पे देख रहे हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। सो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।